अनुपमा, बीते कई सालों से TRP लिस्ट में नमबर वन पर रहने के साथ ही फैंस का सबसे पसंदीदा शो बना हुआ है। घर घर में ये शो देखा जाता है। हर देल फैंस को नए ट्विस्ट का इंतजार रहता है। फैंस अनुपमा और अनुच को हमेशा खुश और साथ देखने के लिए बेचैन रहते हैं। इन दिनों शो में एक के बाद एक कई धमा की दार प्विस्ट आ रहे हैं। माया का सफर हमेशा के लिए शो से खत्म हो गया। माया की सड़क हादसे में मौत हो गई। इसका असर अनुपमा की जिंदगी पर पड़ता नजर आ रहा है। इस वजह से वो अमेरिका नहीं जा सकी। जिस वजह से मालती देवी अब उसकी सबसे बड़ी दुश्मन बन गई है। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगी कि मालती देवी अनुपमा को कहेंगी कि वो उसे उसके बच्चों से दूर कर देंगी। वो कहेंगी कि वो उससे तब माफ करेगी जब वो अपने बच्चों को छोड़कर उनके पास आएगी। माल्ती देवी के ट्राप में अनुपमा फस्ती नजर आएगी, अनुपमा के पास से काम भी चला जाएगा, उसके डान्स ग्लास पर ताला लग जाएगा, ऐसे में कहा जाएगा कि अनुपमा की डान्स ग्लास बन कराने के पीछे माल्ती देवी का हाथ है, दूसरी और दिंपी एक और त्विस्ट देखने को मिलेगा समर की मौद की खबर सुनाते तो शु नजर आने वाला है ये खबर सुनने के बाद अनुपमा की पैरों तले जमीन थी सक जाएगी समर की मौद की वज़ेहाँ तक सामने नहीं आई है समर की मौत के बाद अनुपमा और शाह परिवार बिखरा नजर आएगा अनुपमा का पागलों जैसा हाल देखने को मिला था वन्राज भी इस घटना से पूरी तरह तूट जाएगा समर की मौत की वजह भी मालती देवी से जुड़ी होगी इसका पता जब अनुपमा को चलेगा तो उसके दिमाग से माफी का बुखार उतर जाएगा अनुपमा मालती देवी आमने सामने देखने को मिलेगे वही अनुच के परिवार में खलबली मच जाएगी अनुच का भाय अंकुष लगातार अपनी नाजायस ओलाद का ख्याल कर रहा है ऐसे में ये देखने को मिलेगा कि वो उससे ले आएगा जिसके बाद बर्खा और अधिक चींदगी में बवाल मचनते है फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में हमें कमेंज में जरूर बताएं साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए